और उसके बाद तो लाइन सी लग गई इस टीम की, आया राम गया राम वाली कहानी हो गई।
हम्म।
और एक के बाद एक, चाहे उसमें साई सुदर्शन वो भी छह रन बना पाए, शाहरुख खान सैंतीस बनाए, लेकिन शाहरुख खान जब रन आउट हुए वो बड़ा जबरदस्त किस्सा हुआ था उस समय, क्योंकि विराट कोहली फील्डिंग कर रहे थे, वो बेसिकली जी हम्म
और वही चीजें मैं बार बार बोलूंगी कि बाज चीते की चाल, बाज की नजर और विराट कोहली के थ्रो पर कभी संदेह नहीं करते, हमेशा मात देकर जाती है।
संदेह नहीं करते, बिल्कुल नहीं करते।
तो आज भी उनके साथ हुआ, देख लिया।
आज तो मुझे, आज तो मैंने देख लिया, बिल्कुल नहीं करते, बिल्कुल लाइव देखा मैंने आज।
और इतनी तेज दौड़ते हैं वो ना कि एक सेकंड भी नहीं लगता, मिस भी नहीं हो सकता उनसे थ्रो।
हाँ हम्म बिल्कुल हम्म
तो आज जो, जो थ्रो था उसके बाद लगातार लाइमलाइट में अनुष्का भी थी वहां पर और सेलिब्रेशन भी नजर आया वहां पर।
हम्म बिल्कुल
तो विराट कोहली से उम्मीदें विराट रहती है और आज स्टार्ट तो काफी अच्छा मिला था। अगर मैं आरसीबी की बात करूं मोनू, क्योंकि फैप और विराट जब भी होते हैं वो बड़ा अच्छा उनका कॉम्बिनेशन रहता है, उनकी वो जो बॉन्डिंग भी नजर आती है ना ग्राउंड पर भी, वो भी बड़ी अच्छी नजर आई।
हम्म हम्म बिल्कुल कॉम्बो बड़ा जबरदस्त है। हम्म हम्म हम्म
लेकिन जब विकेट्स गिरते हैं आरसीबी के तो दिल धक धक होने लगता है, क्योंकि उम्मीदें पिछले मैच में तो अच्छा अच्छी प्रदर्शन के साथ आरसीबी की टीम आई थी, लेकिन कैमरन ग्रीन आउट हुए, रजत पाटीदार आउट हुए, मैक्सवेल आते ही चौका लगाया, लेकिन उसके बाद अपना विकेट दे बैठे।
हम्म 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 अरे
तो चीजें यही होती हैं कि आपने कहा ना हे प्रभु हे राम, तो इनसे उम्मीदें थी दिनेश कार्तिक से, उन्होंने वो पूरा किया और लास्ट में हमने वही कहा ना कि छक्का मारकर उन्होंने जीत लाई और आरसीबी इस जीत के साथ पूरी टीम जो खुश तो होगी, लेकिन फैंस की मुस्कान फिर से वापस आ रही है धीरे धीरे।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल वापस आ रही है, क्योंकि भाई जो गुजरात टाइटंस हम उम्मीद करते हैं कि बैटिंग में तो इस बार दमखम दिखाएगी, लेकिन बैटिंग इनकी सिर्फ और सिर्फ शुभमन गिल के आसपास ही रिवॉल्व करते हैं। आप देख भी रहे हो शुभमन गिल को अब जिस तरीके की वो देख दिखाई दे रहे वैसा उन्होंने खेला नहीं, उनके पास जिस तरह का इंटेंट है वो दिखाया ही नहीं।
हाँ।
अब पता नहीं शुभमन गिल को हो क्या गया है। जब टीम हारती है तो फिर और सवाल खड़े हो जाते हैं इस टीम के ऊपर।
हम्म
अब उम्मीद लगाई थी कि डेविड मिलर अच्छा करेंगे, वो अच्छा नहीं कर रहे हैं। राशिद खान नीचे से आकर कुछ रन बनाते हैं, लेकिन शुभमन गिल आज भी सात गेंदों पर दो रन, पहला और जब ये खेल रहे थे बड़े सहमे सहमे से, मतलब बैकफुट पे ज्यादा जा रहे थे, वो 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 नजर ही नहीं आ रहा था, वो कहते ना उड़ाने वाला गेम, वो नजर नहीं आ रहा।
हम्म
और शाहरुख खान देखिए सैंतीस बनाए चौबीस गेंदों पर, इन्होंने दो मैच बड़े अच्छे खेले हैं ये वाला मुकाबला भी, लेकिन इनकी पारी का अंत किया विराट कोहली ने, एक फैंटास्टिक थ्रो जो अंडरआर्म थ्रो मारा और सीधा डायरेक्ट स्टंप पे लगा। और उसके बाद जैसे अंकिता ने बताया वो फ्लाइंग किस बड़ा अच्छा लगा।
हम्म
विराट कोहली कुछ ऐसे ही नजर आते हैं आईपीएल में।
बिल्कुल, और अनुष्का भी सामने थी उनकी, तो अपनी एक जेस्चर अपनी वाइफ के लिए भी था, तो वो मोमेंट बड़ा अच्छा था।
हम्म हम्म बिल्कुल हम्म
तो देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो आ, हम हम बार बार मोनू लगातार बात कर रहे थे कि ये आईपीएल जो सीजन रहा है ना वो बल्लेबाजों का रहा है, लेकिन अब गेंदबाज भी उन्होंने कहा नहीं भैया दमखम हमारे पास भी है, और आज ऑल आउट हुई गुजरात की टीम, तो वहां पर गेंदबाजी भी काफी अच्छी हुई है।
हम्म हम्म बिल्कुल हम्म
यहाँ पर आरसीबी की ओर से सिराज, लगातार हम बात कर रहे थे, ट्रोल हो रहे थे कि भैया सिराज का वो फॉर्म कहाँ गया, वो सिराज जो थे वो टू पॉइंट ओ नजर नहीं आ रहा, लेकिन आज के मैच में अच्छे इंटेंट में नजर आए।
हम्म
मोनू, सिराज के बारे में क्या कुछ कहना चाहेंगे?
बिल्कुल
स्क्वाड में नाम है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, और लगातार इसलिए भी ट्रोल हो रहे थे ना क्योंकि जब एक बड़ा खिलाड़ी होता है, बड़ा प्लेयर होता है, तो बड़े चर्चाएं भी होती है। तो सिराज ने आज जो कुछ भी किया, I think उन्होंने थोड़ी सी तो लाइमलाइट बटोर ली है अपने लिए।
नहीं वो ठीक है, चार में उनतीस और दो विकेट भी झटके हैं, लेकिन मैं अभी भी नहीं कहूंगा कि सिराज को अभी भी अच्छा करना होगा। ऐसा नहीं कि उन्होंने जिस टीम के साथ विकेट्स लिया, आप वो भी तो देखिए ना अंकिता किसके साथ लिए, रिद्धिमान साहा जो आउट ऑफ फॉर्म है, हैं जो उन्होंने आउट किए हैं।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
अब ठीक आज अच्छा गेंद किया, अच्छी लेंथ पे गेंद किया, लेकिन कहीं ना रियल टेस्ट होगा जब ये टीम टॉप फोर में जाएगी और जब बड़ी टीम है उनके खिलाफ खेलेगी। क्योंकि आप देखिए एक तरफ एसआरएच की टीम है, आरआर की टीम है, वहां कैसी गेंदबाजी करेंगे सिराज, ये देखना दिलचस्प रह जाएगा। लेकिन जैसे दोस्तों हमने बताया कि ये बैटिंग कोलैप्स हुई थी जीटी की, अब 148 बनाने थे अंकिता, हमने बड़ा एंजॉय किया जब बैटिंग आई विराट और फैफ की, जैसा उन्होंने स्टार्ट दिया हमें लगा कि आज तो यार ये कुछ कसम खा के आए हैं पेवेलियन से कि भाई आज तो धोना है, और क्या पिटाई की है दोस्तों, आप यकीन नहीं मानोगे 5.4 ओवर में 92 बना चुका था आरसीबी।
हम्म। हम्म।
ऐसा पहली बार हुआ है इस सीजन में।
हम्म।
वैसे तो मुझे लगता है थोड़ा टटोलना पड़ेगा हमें आईपीएल इतिहास कि बानवे बना दिए हो पावर प्ले से पहले ही छह ओवर में, बहुत रेयर दिखता आरसीबी का, लेकिन आज उन्होंने वो काम कर दिया।
हम्म। आरसीबी के हम्म हम्म।
अब 92 थे, हमें लगा कि जल्दी जल्दी मैच खत्म हो जाएगा। पहले आउट होते हैं फैफ, 92 पे पहला आउट हुआ, उसके बाद 99 पे दूसरा आउट हुआ, फिर तो एक के बाद एक के बाद एक झटके लगे और अंकिता का चेहरा लगा कि यार ओ गए, गई भैंस पानी में।
हम्म। Will Jack. हाँ, सांसें थाम लेने वाला मैच जरूर था।
हम्म
बीच में हमें ये लगा ना कि यार आ, फिर से वही खिलाड़ी आउट ऑफ फॉर्म नजर आए, कैमरन ग्रीन जो कि अच्छी लय में नजर आते इसके पहले मैच में, रजत पाटीदार को वो फॉर्म कहाँ चला गया।
हम्म जी हम्म
इसके बाद मैक्सवेल से उम्मीद होती है जो भले ही हम कहें कि आउट ऑफ फॉर्म है, लेकिन जब जब भी मैदान पर आते हैं खिलाड़ी उम्मीदें ज्यादा बढ़ जाती है।
हम्म हम्म
ये लगता है नहीं यार आज तो अच्छा करेंगे ये, लेकिन मैक्सवेल से उम्मीद बड़ी होती है। लेकिन जब अभी इस सीजन तो कुछ खास कुछ खास क्या खासी प्रदर्शन नहीं हुआ उनका, चौका आया, लगा कि भैया मैक्सवेल आ गया है फॉर्म में और आज तो भैया इन्हें जल्दी जीत मिल जाएगी, लेकिन उसके बाद आउट हो जाते हैं वो।
जी हम्म
लेकिन दिनेश कार्तिक भरोसा करिए इन पर, हमेशा खरे उतरते हैं और फिनिशर जो टच देते हैं ना, फिनिश का टच वो बड़ा अच्छा देते हैं और लास्ट बॉल पे छक्का लगाकर टीम को जीत दिलाई।
भरोसा किया बिल्कुल यार, हम्म
और इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि एक सीनियर प्लेयर जो काफी टाइम से खेल रहा है, 2007 से आईपीएल खेल रहे हैं और 8 से आईपीएल खेल रहे हैं और उसके बाद से लगातार प्रदर्शन उनका अच्छा रहा है, तो दिनेश कार्तिक अब वही चीज है कि लाइमलाइट में आ गए एक बार फिर से।
बिल्कुल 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 लाइमलाइट में आ गए हैं। लेकिन भाई आप कहना मानना पड़ेगा, मैं आरसीबी का भी जब बड़े मौके आते हैं ना, जब सब कुछ आपके हाथ में हो, भाई इस टीम से सीख लीजिए आप कैसे मौकों गंवाया जाता है। आज भी गंवाया इन्होंने, पैनिक कर दिया एक टाइम पे, क्योंकि Will Jack है वो एक बनाया, रजत पाटीदार ने दो बनाए, मैक्सवेल ने चार बनाए, कैमरन ग्रीन ने एक बनाया। और एक वक्त तो ऐसा आ गया था, मैं और अंकिता बात कर रहे थे, सिर्फ 39 बॉल में 36 रन बनाए और छह विकेट खो दिए।
हम्म। छह विकेट।
जो छह के छह आउट हुए हैं वो 92 के बीच, और कुल मिलाकर सिर्फ उनतालीस गेंदों पर 36 रन और छह विकेट।
हम्म हम्म।
अब देखिए इससे बुरा हाल क्या हो सकता है। और जैसे ही छह विकेट गिरे भाई गुजरात टाइटंस चढ़ गया और उन्होंने स्लिप ले ली। राशिद खान, नूर अहमद दोनों एंड से गेंदबाजी करने लगे और विराट का जो विकेट था वो मुझे लगा टर्निंग पॉइंट हो गया आज के मैच का।
हाँ, स्वप्निल के लिए।
मैच तो गया आज, लेकिन फिर दिनेश कार्तिक, भाई हम, मैं तो कहता हूं मैं बड़ा इंप्रेस हुआ आरसीबी की अगर पूरी टीम देखूं, भाई मुझे दिनेश कार्तिक जैसा बंदा नहीं लगा इस टीम में, वो मेरे लिए सबसे बड़े हीरो हैं अंकिता।
हम्म। बिल्कुल हीरो रहे भी हैं और वही चीजें होती है ना कि आप जब ओपन करते हैं, मैं विराट की बात कर रही हूँ कि जब आप ओपन करते हो एक के बाद एक के बाद विकेट्स गिरते हैं तो सारा सारा दा, दारूमदार जो होता है मोनू वो आपके ऊपर हो जाता है, प्रेशर वहां पर काफी ज्यादा हो जाता है।
हम्म। हम्म।
उस प्रेशर को कैसे रिलीज करना I think Virat Kohli को बखूबी आता है, लेकिन आज उन्हें पता था कि ये मैच हम जीत जाएंगे।
हम्म।
दिनेश अभी हमारे पास है और दिनेश जब जब भी आया है ना मैच में कुछ अलग रोमांच भी आया है और फंसता हुआ मैच कैसे निकालना होता है दिनेश कार्तिक को बखूबी आता है।
हम्म।
और आज आरसीबी की टीम ने वही किया।
हम्म।
भले ये टीम प्लेऑफ में नहीं पहुंच रही है लेकिन फैंस को खुशियां दे रही है और बार बार खुश होने का मौका दे रही है कि भैया अभी भी हमारे में दमखम है।
हम्म।
और अगर बात करें यहाँ पर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिहाज से तो दो ऐसे खिलाड़ी हैं, एक तो विराट कोहली, एक है हमारे मोहम्मद सिराज जो कि वर्ल्ड कप के स्क्वाड का हिस्सा है।
मोहम्मद सिराज।
तो इनका चलना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
हम्म।
भले ही आप मैच नहीं जीत रहे हैं लेकिन फॉर्म जरूरी है आपकी और वर्ल्ड कप के लिहाज से भी।
हम्म।
और आज आरसीबी जीती है, यही मैच पहले जीतना चाहिए था जो लगातार तीन मैचेस आप जीत कर आ रहे हैं। आई थिंक सेकेंड या थर्ड मैच आप जीत जाते ना पहले ही, तो आज तो माहौल कुछ और होता।
हम्म। अच्छा, मैं एक चीज आपसे पूछना चाहता हूँ, बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल आपने पूछा है और अंकिता ने इनफैक्ट आपको बता दूं दोस्तों, मैच से प्री मैच शो में उन्होंने कहा था कि आज विराट और सिराज चलेंगे दोनों, और दोनों ही चल गए।
जी पूछिए।
देखिए सिराज ने अच्छी बॉलिंग की और विराट ने बड़ी अच्छी बैटिंग की। भाई जो आज इंटेंट आरसीबी ने दिखाया अंकिता, जो विराट कोहली ने बैटिंग की पावर प्ले में, क्या यही बैटिंग टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी ऐसी दिखने देखने को मिल सकती है इंडिया को?
देखिए उम्मीद तो यही है कि इससे बेहतर करे। आज तो I think 150 से ज्यादा की स्ट्राइक रेट थी विराट कोहली की। स्टार्ट मैंने वही कहा ना, पावर प्ले का सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद स्लो पारी हो जाती है विराट कोहली की कहीं ना कहीं।
हम्म। हम्म।
तो आ, वही चीज है ना कि I think वो देखिए वो वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है, वहां पे उन्हें पता है कि बाकी के प्लेयर्स भी हैं जो कि अच्छी फॉर्म में रहेंगे।
हम्म। हम्म।
अभी यहाँ पर उन्हें पता है ना कि इसके बाद कोई ऐसा बैट्समैन है नहीं कि सारा दारोमदार उन पर ही रह, रह रहा है।
हम्म।
तो विराट कोहली को यह भी देखना पड़ रहा है ना कि उनके पास बैटिंग ऑर्डर भी अच्छी नहीं है। अब देखिए एक एक मैच में रजत पाटीदार चल जाते हैं, उसके बाद दूसरे मैच में आउट हो जाते हैं जीरो पर। उसके बाद कैमरन ग्रीन का फॉर्म सही नहीं था, एक मैच में अच्छी बल्लेबाजी करते नजर आए, Will Jacks भी अच्छी बल्लेबाजी करते नजर आए पिछले मैच में।
हम्म। जी।
तो सारी चीजें वही होती है ना। लेकिन विराट कोहली कैसा बल्लेबाज जो लगातार अपनी फॉर्म को लेकर अच्छी फॉर्म में नजर आए।
हम्म।
अब देखिए ऑरेंज कैप भी इनके पास आ गई है।
आ गई बिल्कुल, क्योंकि जब जीत आई तो ऑरेंज कैप भी आई।
हम्म बिल्कुल।
अच्छा, हमारे कलीग हैं आदर्श, अब वो मैच देख रहे थे भाई 92 पर एक भी आउट नहीं था और 117 पर 6 आउट हो गए।
हम्म
उन्होंने कहा कि भैया मैं तो पानी लेने ही गया था, हुआ हो क्या गया ये?
हम्म हम्म
मैंने कहा यही तो जैसे अंकिता कहती है आईपीएल आईपीएल का ऐसा खेल जहां सारी प्रेडिक्शन फेल, वैसे ही कुछ हुआ है आज।
हम्म
और हमें लगा था कि आज तो मैं मामला फंस गया है, आज आरसीबी फंस गई है। लेकिन आरसीबी के लिए अच्छी बात क्या लगती मुझे कि इनके पास बैटिंग थोड़ी अच्छी है। स्वप्निल सिंह देखिए आज इन, इन्होंने भी लास्ट में आके छक्का लगाया जीत का, और ये पंद्रह बना नौ गेंदों पर, तो लगा कि अब इस टीम के पास वो दमखम है। अब क्या सोचते हो आप, क्या अभी भी सांसें जिंदा हैं आरसीबी की अंकिता?
देखिए फैंस के साथ से तो अभी जिंदा है, लेकिन पॉइंट्स टेबल पर नजर डालें तो अभी भी कुछ उम्मीद नहीं है। आप कितने सारे तिकड़म लगा लेंगे लेकिन फिर भी आरसीबी की टीम प्लेऑफ में नहीं पहुंच सकती है। अब वही चीजें है ना कि आप 50 पे ऑल आउट कर दीजिए, कुछ ऐसे चमत्कार हो सकते हैं आईपीएल में, अगर होने चाहिए तो इतिहास रच जाएगा, तब आरसीबी कुछ कर सकती है। हालांकि अभी कुछ भी चांसेस नहीं है उनको प्लेऑफ में पहुंचने के लिए। जीटी के भी चांसेस जो है वो बिल्कुल खत्म से होते नजर आ रहे हैं। तो कुछ कुछ टीमें जो है ना वो हमें टॉप फोर में पहुंचती नजर आ रही है, कुछ टीमें जो है वो बिल्कुल ही कमजोर नजर आई, तो क्लियर पिक्चर क्लियर है कि आरसीबी जो है वो नहीं पहुंच पाएगी I think playoff में।
भाई मैं तो उम्मीदों पे जिंदा इंसान हूँ यार, मैं नहीं छोड़ूंगा उम्मीदें, क्योंकि देखिए तीन लगातार जीत हो गई, अब अगर अगले अगले सारे मुकाबले जीत गए तो सात तो जीत ही जाएंगे ना, फोर्टीन पॉइंट इनके पास हो जाएंगे।
चलिए कोई बात नहीं, फिर रखिए रखिए उम्मीद।
और क्या पता यार जो बाकी की टीमें ऊपर की टीमें क्या हारना स्टार्ट कर दें तो फिर बल्ले बल्ले है। भाई दोस्तों आपसे सवाल ये है आज की क्या आरसीबी ने इतनी अच्छी गेंदबाजी कर दी कि उन्होंने 147 पे ही रोक दिया?
अभी मैं रोकना चाह रही हूँ आपको, रोकना चाह रही हूँ।
जी
उस जीत के साथ आरसीबी की टीम जो है वो नंबर सात पर पहुंच गई है, मतलब नंबर दस से नंबर सात पर पहुंच गई है।
वाह क्या बात है। चलिए हम नीचे तो नहीं लड़े हैं।
और आपने कहा ना उम्मीदों पर दुनिया टिकी है, तो उम्मीद जो है वो छोड़िए मत।
हाँ जी हम्म बिल्कुल, मैं तो इनफैक्ट हाँ
अभी भी आरसीबी फैंस जो है वो अपनी उम्मीदों पर जिंदा रहिए, क्योंकि कुछ भी हो सकता है यार। आईपीएल के आ, हमने देखा है कि रिकॉर्ड्स तोड़ रहे हैं, कभी भी इतना बड़ा स्कोर नहीं बना था दो सौ सतासी का, वो भी बन गया इस आईपीएल सीजन में।
हम्म
तो यार कुछ भी हो सकता है, क्या पता आरसीबी जो है वो ट्रॉफी भी लेकर चली जाए।
हम्म
हालांकि अभी इस जीत के साथ, अब देखिए इस जीत के साथ आरसीबी की टीम जो है वो सातवें नंबर पर पहुंच गई है और गुजरात की टीम नौवें नंबर पर पहुंच गई है। वहीं मुंबई की बात करें तो भैया कोई चांस नहीं है इनका, दसवें नंबर पर ये टीम मौजूद है। आरआर की टीम तो टेबल टॉपर है, उनके पास भी 16 पॉइंट्स है। अब देखिए आरसीबी के पास 8 पॉइंट्स हो चुके हैं, यानी कि पंजाब और आरसीबी के खेमे में 8-8 पॉइंट्स हैं। रन रेट भी यहाँ पर आरसीबी की टीम का अच्छा हो गया है, यानी कि आगे के मैचेस इसी तरीके से जीतती रही तो शायद वो नंबर चार नंबर तीन पर पहुंच सकती है। मोनू
बिल्कुल नंबर तीन पर पहुंच सके। दिलप्रीत हमारे साथ जुड़े हैं भाई, जुड़ते रहिए, बताते रहिए आपको क्या लगता है कि नहीं मेरा तो
नहीं, आपका जोश कहाँ चला गया? आप तो मैंने एक खुशखबरी दी है ना आपको कि नंबर दस से नंबर सात पर पहुंच गई है आरसीबी की टीम।
बिल्कुल, मैं तो क्या कई बार अंदर की खुशी बड़ी अच्छी होती है, तो आज का आरसीबी हो सकता है उतना जश्न ना मनाए, बट वो उम्मीदें जरूर जगाएंगे कि यार हम भी जा सकते हैं टॉप फोर में, बट उनके लिए ऐसे ही कंसिस्टेंट मैच जीतने होंगे। तीन ही जीते ना, अब तो सारे जीत लीजिए आप, कम से कम दिल तो जीतिए इस बार आरसीबी, भले ही सोलह सीजन हो गए नहीं जीत पाए, लेकिन अच्छी बात है।
नहीं नहीं अच्छी बात है। अभी अभी देखिए नंबर सात पर पहुंची है, अगर अगर आगे के मैचेस ऐसे जीतती रही मोनू तो शायद पॉइंट्स के साथ रन रेट भी मैटर करेगा यहाँ पर, और अगर आप रन रेट सही करेंगे तो बा, बाकी की टीम को पछाड़ सकते हैं।
और जी हम्म हम्म हम्म
तो आरसीबी के पास मौका है और फॉर्म तो आ ही गई है।
हम्म
बस अभी भी इनका हे प्रभु हे हरिराम वाला जो सीन चल रहा है ना, नंबर तीन नंबर चार नंबर पांच, उनको काम करना पड़ेगा फिर से।
बिल्कुल उनको काम करना पड़ेगा फिर से। आदित्य भी हमारे साथ जुड़े, प्लीज बताते रहिए आपको क्या लगता है। भाई अंकिता से पूछ लेते हैं, आपको क्या ऐसा लगा इस मैच में कि आरसीबी ने बड़ी शानदार गेंदबाजी की कि 147 पे ही रोक दिया गुजरात टाइटंस को, या फिर आपको लगा कि यार जो स्टार्ट मिला था, जो पिटाई की थी फैफ ने और विराट ने, वो अच्छी बात लगी, या फिर आपको लगा जो दिनेश कार्तिक की छोटी सी कैमियो इनिंग थी जिन्होंने जीत की दहलीज पर पहुंचाया, भाई तीनों में से ज्यादा इंप्रेस आपने किसने किया?
हम्म देखिए जब आप मैच को जीतते हैं ना तो बाकी तमाम सारी चीजें पीछे हो जाती हैं आपके लिए।
हम्म
आपको सिर्फ ये होता है कि आपने मैच को जीत लिया, लेकिन अगर बात करें तो आज गेंदबाजी ने इंप्रेस करा, गेंदबाजों ने इंप्रेस करा।
हम्म बिल्कुल
हमने कहा ना कि आईपीएल के इतने मैचेस हो चुके हैं लेकिन वहां पर बल्लेबाजी ने सबका दिल जीता है। लेकिन जब बात आती है यहाँ पर गेंदबाजी की तो आज गेंदबाजों ने इंप्रेस किया। हालांकि वही कहते हैं ना कि एक पे उन्होंने उन्होंने रोक लिया, ऑल आउट हो गई टीम।
हम्म
तो सबसे बड़ी बात I think मुझे गेंदबाजों ने इंप्रेस किया। इसके अलावा क्योंकि स्टार्ट काफी अच्छा हमेशा हमने देखा है कि स्टार्ट काफी अच्छा मिलता है, फैप और विराट जो है स्टार्ट काफी अच्छा देते हैं।
बिल्कुल।
उसके बाद यहाँ पर बल्लेबाजी जो उनकी नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पांच की होती है, उन्होंने निराश किया। हालांकि दिनेश कार्तिक से उम्मीदें ज्यादा इसलिए होती है क्योंकि उन्होंने फंसा हुआ मैच हमेशा निकालते हैं, भले ही आरसीबी हार जाती है लेकिन वो इनिंग उनकी कामयाबी, उनकी इनिंग बड़ी अच्छी होती है। तो I think आज गेंदबाजों ने ज्यादा मुझे इंप्रेस किया।
इंप्रेस किया भाई, मुझे तो एक खिलाड़ी हो रहे हैं जिन्होंने बड़ा इंप्रेस किया है। और हमारा खास सेगमेंट है Okinawa effective player of the match कौन है आज के मुकाबले में, वो देख ही लेते हैं भाई, क्योंकि जो ओकिनावा की स्कूटी है बड़ी शानदार कॉस्ट इफेक्टिव तो है ही है, माइलेज बड़ा अच्छा देती है और आज अच्छी बैटिंग की है इन्होंने, अच्छी क्या मतलब मैच विनिंग नॉक खेली, सिर्फ तेईस गेंदों पर अंकिता सिक्सटी फोर बना दी।
हम्म हम्म
अब इससे बेस्ट क्या हो सकता है कि यार इतना अमेजिंग स्ट्राइक रेट अगर आप देखोगे तकरीबन तीन सौ के आसपास का, बताइए दस चौके तीन छक्के, ये होती है।
देखिए फैब की तो क्लास अलग है।
हम्म बिल्कुल।
फैब जो है ना, जब भी आते हैं तो दिल से यही आ निकलती है, यही दुआ निकलती है कि भैया ये बंदा जो है वो हर एक बॉल को पवेलियन के बाहर भेजे, और वही करते हैं ये।
हम्म हम्म हम्म
जोशुआ लिटिल की उस ओवर में आपने देखा होगा लगातार चौके छक्के बरसा रहे हैं, तो वहीं से मैच का मोमेंटम जो है वो बदल जाता है।
बिल्कुल। हम्म
तो फैब के पास वो स्ट्रेटेजी होती है कि पारी को कैसे बड़ी पारी में तब्दील करें। I think आज उन्होंने ये करके दिखाया और यही चीजें होनी होनी भी चाहिए यहाँ पर आरसीबी के लिए कि अच्छी पार्टनरशिप करे सबसे पहली बात।
हम्म
तो आज इंप्रेस किया फैप ने।
बिल्कुल नो डाउट फैप ने इंप्रेस किया और इनका ड्यू भी था, वैसे आया नहीं था, लंबी टाइम हो गया था, इनको पारी आई नहीं रही थी, विराट रन बना रहे थे लेकिन फैप पता नहीं अच्छा स्टार्ट मिलने के बाद भी आउट हो जाते थे, बट आज वो कसर पूरी कर दी फैफ डुप्लेसी ने।
हम्म
और देखिए आज मुकाबला था एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में, तो वहां पर बड़ा शोर मचा और जीत भी गया बेंगलोर, लेकिन उस शोर में भी आपने कुछ कुछ झलकियां अगर मिस कर दी है वो हम दिखा देते हैं। हमारा खास सेगमेंट है Okinawa colourful moment of the match क्या क्या है, क्योंकि जो ओकिनावा की स्कूटी है सात से आठ कलर में भी आती है और बड़ी शानदार माइलेज देती है।
हम्म
तो देख लेते हैं भाई Okinawa colourful moment of the match क्या क्या। अब देखिए विराट और फैब, ये जो कॉम्बो है जबरदस्त कॉम्बो है यार, मानना पड़ेगा।
और ये इन्होंने कहा कि हम जीत के दिखाएंगे।
अच्छा
ये विराट का एक अलग ही कहते हैं ना, ये फ्लाइंग किस, फ्लाइंग किस ये अनुष्का के लिए जब उन्होंने थ्रो मारा था रनआउट के लिए।
और ये हम्म ये देखिए जी फ्लाइंग किस कब रन आउट किया।
और ये देखिए सिराज जब उन्होंने विकेट लिया था, तो ये खुशी होती है, यू, ये यूनिट होती है मोनू की आपकी टीम भले ही मैच को हार जाए, आरसीबी ने भले ही ट्रॉफी नहीं जीता है, लेकिन।
हम्म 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 बिल्कुल।